om shanti. आज 10 जनवरी 2024 मीठे प्यारे बाबा के साकार मुरली के 10 पॉइंट सुनते हैं। पहला पॉइंट है, बाबा कहते मीठे बच्चे, अल्फ और बे, बाप और वर्से को याद करो, इसकी याद रहे तो खुशी का पारा चढ़ा रहेगा। क्या कहते बाबा? अल्फ और बे, माना शिव बाबा को और बादशाही को, माना वर्से को याद करते रहेंगे तो क्या होगा? खुशी का पारा चढ़ा रहेगा। ये बहुत सहज सेकंड की बात है। क्या कहते बाबा? ये बहुत सहज बात भी है और सेकंड की बात भी है, है ना? तो हम कितने भाग्यशाली आत्माएं हैं कि संगम युग पर स्वयं भगवान पिता बन करके हम बच्चों को अपनी सारी प्रॉपर्टी वर्से में दे रहे हैं, है ना? संगम पर सारी शक्तियां हमें दे देते हैं और भविष्य नई दुनिया भी वो भी हमारे नाम कर देते हैं। और वो भी बाबा कहते कोई खास मेहनत नहीं करनी पड़ती है, बस मीठे प्यारे बाबा से दिल का सच्चा प्यार हो और प्यार प्यार में सारी आत्मा की सफाई हो जाती है और गुणों की धारणा हो जाती है। तो फिर हुई ना सहज और सेकंड की बात। दूसरा पॉइंट है प्रश्न, बेअंत खुशी किन बच्चों को रहेगी? सदा खुशी का पारा चढ़ा रहे, उसका साधन क्या है? बेअंत खुशी, बेअंत जिसका कोई अंत नहीं, इतना खुशी किसको रहेगी और सदा खुशी का पारा चढ़ा ही रहे, उसका साधन क्या है? उत्तर में बाबा बताते, जो बच्चे अशरीरी बनने का अभ्यास करते हैं, बाप जो सुनाते हैं उसको अच्छी रीति धारण कर दूसरों को कराते हैं, उन्हें ही बेअंत खुशी रहती है। किसको रहेगी बेअंत खुशी? पहली बात, जो अशरीरी बनने का अभ्यास करते हैं और बाबा और भी जो जो बातें सिखलाते हैं उनको धारण करते जाते हैं, उनको बेअंत खुशी रहेगी। खुशी का पारा सदा चढ़ा रहे, इसके लिए अविनाशी ज्ञान रत्नों का दान करते रहो, बहुतों का कल्याण करो। सदा ये स्मृति रहे कि हम अभी सुख और शांति की चोटी पर जा रहे हैं। ठीक है, ज्ञान का दान भी करना है, बहुतों का कल्याण तभी होगा। और ये भी स्मृति रहे कि अभी हम सुख और शांति की चोटी पर जा रहे हैं, माना बाबा हम बच्चों को हाईएस्ट सुख शांति की दुनिया में ले जा रहे हैं, ऐसा चिंतन करेंगे तो सदा खुशी रहेगी। ठीक है। और तीसरा पॉइंट है, बाबा ने इसमें स्वर्ग की बातें बताई। बाबा कहते जो लक्ष्मी नारायण है वो सुख के टावर में रहते हैं, वहाँ कोई लोभ नहीं, लालच नहीं, वहाँ का खान पान बोलना बड़ा ही रॉयल होता है, वहाँ है ही सुख, हाईएस्ट सुख है, है ना। तो बाबा याद दिला रहे हैं कि वहाँ किस तरह से सुख होता है। बाबा कहते हैं वो है ही दुनिया कैसी, बहुत सुख वाली, वहाँ पर कोई मैली चीज़ भी नहीं होती है, ऐसे मिट्टी भी नहीं होती है कि हवाएं लगे और मकान ही खराब हो जाए। जैसे आज कितनी डस्टिंग करनी पड़ती है ना, तो सतयुग में इस प्रकार की डस्टिंग वगैरह करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। स्वर्ग की तो बहुत महिमा है, तो उसमें जाने के लिए पुरुषार्थ करना है और अपने आप को देखना है कि हम कितना दिल से खुश रहते हैं। आगे चलकर तुमको साक्षात्कार भी हो जाएंगे। शुरू में भी साक्षात्कार हुए तो बाबा कहते कितना बाबा ने जलवा दिखाया, ताज आदि पहन कर आते थे, है ना। तो वो वहाँ फील करती थी आत्मा कई बार, तो कई महीना महीना भर ही ट्रांस में रहती थी। तो फिर जैसे वहाँ का पहरवास होती थी, यहाँ भी वही मांगते थे, ताज हुआ है ना, किसने ऐनक आदि पहनी हो तो कहते थे ये क्या पहना है, ऐसे क्यों पहना है, क्योंकि वहाँ पर ऐनक नहीं होती है ना। तो इस तरह से सत्युगी स्मृतियाँ बाबा याद दिला रहे हैं कि नई दुनिया अब आई कि आई। कि चौथा पॉइंट है, बाबा इसमें हम बच्चों को अवस्था कैसी जमानी है उसके लिए समझाते। बाबा कहते बाप की याद और वर्षे की याद रहे तो अवस्था जमती जाएगी, विकर्म विनाश होते जाएंगे। लेकिन क्या है बीच में माया, माया याद नहीं करने देगी। कभी काम, कभी क्रोध, कभी अहंकार, बहुत रूप में माया आती रहेगी। लेकिन बाबा कहते अपनी चेकिंग करते जाओ, हमारा नब्ज देखते जाओ अपनी। एग्जाम्पल दे रहे बाबा कि नारद को भी कहा ना शक्ल देखो, तो वो अवस्था अभी है नहीं तो बनानी है ना। तो बाबा एम ऑब्जेक्ट जरूर बताते हैं कि ये बनना है। तो अभी की अपनी शक्ल माना अभी का अपना पुरुषार्थ देखते जाओ कि बनना हमें क्या है और अभी हम क्या बने हुए हैं। तो इसके लिए बाबा ने कहा अशरीरीपन का पुरुषार्थ जो है वो बढ़ाते जाइए। पांचवा पॉइंट है, बाबा इसमें कहते कि जैसे भर्ती करते हैं, कोई सेना में भर्ती होते हैं तो उनकी जांच कितनी करते हैं, कोई बीमारी तो नहीं है, आँख कान आदि सब ठीक है, लड़ाई में तो सब ठीक चाहिए ना, पूरा उनका होता है मेडिकल आदि पूरा करते हैं ना। तो बाबा कहते हैं कि यहाँ पर भी क्या है, विजयमाला का दाना कौन कौन बनने वाला है, क्या क्या क्वालिटीज़ आई हैं और कितना पुरुषार्थ रहा हुआ है, तो बाबा सब चेक करते हैं और बताते भी हैं कि यहाँ कमी है तो यहाँ हमको ठीक करना, अपनी चाल को ठीक करना है। ऐसी हमारी चाल चलन नहीं होना चाहिए जिससे हम किसी को दुख दे, है ना। बाबा कहते बहुत मीठा व्यवहार चाहिए। बाबा मोस्ट बिलव्ड है ना, तो बच्चों को भी सेम ऐसा ही बनना है। और छठा पॉइंट है, बाबा कहते तुम्हारे में बहुत हैं जो सुनते हैं परंतु धारणा नहीं करते। और धारणा तब होगी जब गोल्डन एज बुद्धि होगी। धारणा नहीं होती है तो खुशी भी नहीं होगी। एकदम हाईएस्ट पढ़ाई वाले भी हैं तो लोएस्ट पढ़ाई वाले भी हैं, पढ़ाई में फ़र्क है ना। उनको कितना भी बेहद का बाप समझाए परंतु कभी नहीं समझेंगे। तो बाबा हम बच्चों को धारणा करने के लिए इशारा दे रहे हैं और साथ साथ ये भी कह रहे हैं मेरे पास भी वैरायटी बच्चे होते हैं। और सातवां पॉइंट है, बाबा कहते मामे कम याद करो, कोई में मोह नहीं रखना है। साहूकारों को तो सारा दिन धन दौलत ही सामने आता रहेगा, गरीबों को तो कुछ है नहीं, परंतु गरीब भी कुछ समझदार हों तो धारणा अच्छी कर सकते हैं। याद बिगर किचड़ा कैसे निकलेगा, हम पवित्र कैसे बनेंगे, ये चिंतन करना चाहिए। जब ये चिंतन करेंगे तो बाबा कहते गरीब भी साहूकारों से बहुत ऊंच पद पा सकते हैं। आठवां पॉइंट है, बाबा कहते कि तुम बच्चों को सर्विस का बहुत संकल्प चलना चाहिए, ख्यालात चलना चाहिए। कभी मंदिर में जाए, कभी कहाँ जाए, कभी कहाँ जाए, रोटी टुकड़ मिले ना मिले, बस भागें सर्विस पर। इतना शौक, इतनी लगन होनी चाहिए। बाबा एग्जाम्पल देते हैं कि दुनिया वाले भी जो धंधे आदि करते हैं तो वो भी ऐसे करते हैं, खाना खाया ना खाया ऐसे बस भागे, ग्राहक दिखाई दिया, धन कमाने का इतना शौक होता है तो फटाफट धन कमाने के लिए भाग जाते हैं। ग्राहक को अटेंड करना, उसको लेन देन करना, है ना। तो बाबा कहते तुमको तो यहाँ बहुत पुरुषार्थ करना है, समय बहुत थोड़ा है, कल शरीर छूट जाए कोई इसका भरोसा नहीं है। ठीक है। नौवां पॉइंट है वरदान, सहन शक्ति की धारणा द्वारा सत्यता को अपनाने वाले सदा के विजयी भव। क्या कहते बाबा? सहन शक्ति की धारणा द्वारा सत्यता को अपनाने वाले सदा के विजयी भव। बाबा कहते दुनिया वाले कहते हैं ना कि आजकल सच्चे लोगों का चलना ही मुश्किल है, आमतौर पे यही बोलते हैं ना, झूठ बोलना ही पड़ेगा। कई ब्राह्मण आत्मा भी समझती हैं कि कहाँ कहाँ चतुराई से चलना पड़ता है, लेकिन ब्रह्मा बाप को देखा, सत्यता व पवित्रता के लिए कितनी अपोजिशन हुई, फिर भी घबराए नहीं, है ना। बाबा का कितना सबने अपोजिशन की, पूरे समाज ने, धारणाओं के कारण, क्योंकि समझ नहीं थी उन लोगों को, तो इसलिए अपोजिशन करते थे। लेकिन बाबा ने कभी धारणाओं में कंप्रोमाइज़ नहीं किया, है ना। एक बार सिंध समाज के बहुत अच्छे अच्छे लोग भी आए, तो बाबा को कहने लगे कि बाबा बाकी धारणा तो बहुत अच्छी है, आपके ज्ञान के कारण तो इतने सारे आत्माओं के अंदर सुधार हुआ है, पूरे समाज के अंदर बहुत सारी कुरीतियाँ भी निकली है, सुधार भी हुआ, लेकिन बस एक पेरोटी की बात निकाल दो, बाकी सब ठीक है। तो बाबा ने सीधा कह दिया कि ये मेरा कार्य है ही नहीं, मैं ये कह भी नहीं सकता हूँ, ये कार्य तो निराकार परम पिता परमात्मा का है। तो माना बाबा ने कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया धारणाओं को लेकर के, सारी की बातें, सबकी बातें सहन की, चाहे सहन भी की, फिर झुकना भी पड़ा, हार भी माननी पड़ी, लेकिन वो हार हार नहीं है, सदा काल की विजय है। स्लोगन है, दसवां पॉइंट है, प्रसन्न रहना और प्रसन्न करना, ये है दुआएं देना और दुआएं लेना। ठीक है, तो हम सभी अपने आप को पक्का कराएंगे, जहाँ भी हम रहते हैं हम बहुत अपने आप में खुश भी रहेंगे और आसपास जितना भी हमारा संबंध संपर्क है सबको खुशी बांटेंगे, तो ऑटोमेटिकली हमारी दुआओं का खाता बढ़ता जाएगा। ओम शांति।